दीदी, ऐसे वक्त में बच्चों को संभालना कोई आसान काम नहीं है, पर राजेश और मैं पूरी कोशिश करते हैं कि छुटकी और मुन्ना को सही बातें सिखाएँ।
सिखाना क्या है? घर पर ही तो रहना है पूरे टाइम।
घर पर रहकर भी नई आदतें सीखनी होंगी, जैसे बार बार और अच्छी तरह हाथ धोना, चेहरे को हाथ नहीं लगाना, घर से निकलने पर मास्क पहनना, दूसरों से दूरी बनाए रखना, हमेशा रुमाल में छींकना।
हाँ, ये सब सिखाना तो ज़रूरी है।
केवल सिखाना ही नहीं, इन आदतों को हमारे दिनचर्या का हिस्सा बनाना है।
मगर कैसे?
शुरुआत हाथ धोने से करते हैं। हर काम के बाद हाथ धोने का एक गेम बनाया जा सकता है। बाहर से लौटने पर, खाना खाने के पहले, शौच के बाद हाथ धोना बहुत ज़रूरी है। हाथों को 20 सेकंड तक अच्छी तरह धोना है।
ये सचमुच बहुत ज़रूरी है।
दूसरी बात, अपने चेहरे को हम कितने बार छू रहे हैं, इसके लिए भी एक गेम बनाया है। जो सबसे कम बार अपना चेहरा छूता है, उसे मिलते हैं सबसे ज़्यादा पॉइंट्स। हम सब यह गेम खेलते हैं, जब तक हम बड़े ऐसा नहीं करेंगे, बच्चे कहाँ मानने वाले हैं।
<laughs> ये अच्छा आइडिया है। पर चेहरे को हाथ नहीं लगाना इतना ज़रूरी क्यों है?
चेहरे को हाथ लगाने से कोरोना वायरस हाथों से आँखों, नाक और मुँह में जाकर हमें बीमार कर सकता है।
हैं? ये तो मुझे भी नहीं पता था। अब मैं भी इस बात का ध्यान रखूँगी।
मुन्ना, हमें चेहरे को क्या नहीं करना है?
छूना नहीं है।
अपने बढ़ते बच्चों को दीजिए सही विकास, Saathealth के साथ।